आज मैं आपके साथ एकदम परफेक्ट बनने वाली Daal Makhani की रेसिपी शेयर करूंगी और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कैसे इसमें बदलाव कर सकते हैं, कैसे आप एकदम restaurantstyle की Daal Makhani हर बार घर में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए एक कप ये उड़द की दाल, साबुत उड़द की दाल मैंने ली है, काली दाल जो होती है वो ली है। और एक कप के लिए वन फोर्थ कप राजमा हमें लेनी होती है। और अगर आपको बिल्कुल घुटी हुई दाल पसंद है, जो रेस्टोरेंट में एकदम घुटी हुई होती है, उसके लिए एक टेबलस्पून आप चने की दाल भी ले सकते हैं। उसको अच्छी तरह से धोना है, कई बार धोना है और फिर पानी में अच्छी तरह से डुबोकर रात भर के लिए भिगोकर रख देना है। जब रात भर भीग लेती है दाल तो उसका पानी पूरी तरह से निकालना है और दो तीन बार धोना है। आप देख सकते हैं कि दाल का कलर भी चेंज हो गया है, हल्का ग्रीन कलर उसमें आ गया है। बस इस तरह से ये दाल भिगोने के बाद तैयार हो जाती है। और पानी इसका निकालना बहुत ज़रूरी होता है, जिसमें आप भिगोएंगे उसका पानी निकाल देना और उसको अच्छी तरह से धोकर ही दोबारा यूज़ करना है। अब बस प्रेशर कुकर में वो दाल राजमा सब एक साथ ही हमने भिगोई थी वो ले लेनी है और इसमें पानी ऐड करना है। इतना पानी कि दाल अच्छे से डूब गई है। अब इसमें हमने नमक, थोड़ा सा नमक लेना है, थोड़ी सी देगी लाल मिर्च का मैं हर बार यूज़ करूँगी, इससे कलर अच्छा आता है और बहुत तीखी ये नहीं होती। और थोड़ी सी हल्दी और धनिया पाउडर। इसमें बहुत कम मसाले यूज़ होते हैं। जब भी आप Daal Makhani बनाएंगे बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है। अब बस प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर तेज आंच पर ही इसको बॉईल होने के लिए रख दिया है और चार सीटी आने के बाद गैस का बर्नर मैंने ऑफ कर दिया है। अब एक कढ़ाई में मैंने देसी घी लिया है। दाल जब भी बनाते हैं तो देसी घी में बनानी चाहिए। आप चाहें तो ऑयल का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसमें आगे चल के हमें बटर चाहिए। और लहसुन अदरक का पेस्ट लिया, उसको अच्छी तरह से भून लिया। जब वो भुन गया है तब उसमें तीन से चार टमाटर का पेस्ट बनाकर ले लिया है। थोड़ा सा पानी भी इसमें ऐड किया है, एक से दो टेबलस्पून। और अच्छी तरह से उसको पकाना है हमने टमाटर को। उसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी देगी लाल मिर्च फिर से डाली है। देगी लाल मिर्च की जगह आप कश्मीरी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे कलर तो बहुत अच्छा आता है पर बहुत तीखापन नहीं होता। और याद रखिए कि टमाटर को हमने अच्छी तरह से पकाना है। अब जब टमाटर अच्छी तरह से पक गए हैं उसके बाद मैं ये हरी मिर्च डाल रही हूँ, जिसके बीज मैंने निकाल दिए हैं। इस तरह से मैंने काट कर लिया है। और जो हमने दाल बॉईल करके रखी थी वो ले लिया है। प्रेशर कुकर अपने आप ठंडा होने दिया है, उसको बीच में हमने नहीं खोला था। अब बस अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उस पानी के साथ ही मैंने लिया है जिसमें दाल बॉईल की थी। अब ढक्कन लगाकर इसको कुक होने देंगे। अब बस ढक्कन लगाकर हमने दस मिनट तक इसको कुक किया और उसके बाद देखिए किस तरह से घी अलग हो गया है और नीचे तले तक इसको हर बार चलाएंगे।
थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। मिक्स करके ढक्कन लगाकर फिर से इसको कुक होने देंगे। ये देखिए और 10 मिनट कुक किया है तो इसका पानी थोड़ा कम हो गया है। अब इस वक्त हमने इसको मैश करना है। आप चाहें तो और भी ज़्यादा थिक करने के बाद इसको मैश कर सकते हैं, या जब आपने बॉईल किया है उस वक्त भी इसे मैश कर सकते हैं। प्रेशर कुकर में ही आप इसको मैश कर सकते थे किसी मथनी की मदद से, या इस तरह के पोटैटो मैशर से इसको मैश कर लेंगे। अच्छी तरह से इसको मैश करना है ताकि वो घुटी हुई दाल बने। अब और भी जल्दी बनाना चाहते हैं तो इसमें चने की दाल अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो ये जल्दी घुट जाती है। पर Daal Makhani में अगर सिर्फ राजमा का इस्तेमाल किया जाता है तो टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब अच्छी तरह से घोट लिया है, आप देख सकते हैं कि दाल काफ़ी अच्छी घुट गई है पर काफ़ी थिक है, तो इसमें पानी ऐड करना है। जैसी कंसिस्टेंसी आप चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड करें, पर पानी हर बार गर्म पानी का ही इस्तेमाल इसमें करना है। अब अच्छी तरह से Daal Makhani हमारी पक चुकी है और इसमें मैंने मलाई ऐड की है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं या इसकी जगह फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। बिना क्रीम के भी बनाएंगे तब भी Daal Makhani बहुत अच्छी बनेगी। और इसको पकाने का टाइम ज़रूर दें, Daal Makhani पकने में काफ़ी टाइम लगता है और बटर का यूज़ इसमें ज़रूर होता है। Daal Makhani का मतलब ही होता है कि दाल और मक्खन, तो इसमें आपने मक्खन का इस्तेमाल करना है। सफ़ेद मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ सॉल्टेड बटर यूज़ कर रही हूँ, तो अगर आप सॉल्टेड बटर यूज़ कर रहे हैं तो नमक दाल में थोड़ा कम ही यूज़ करें, क्योंकि मक्खन में भी नमक का टेस्ट आएगा। और हरा धनिया भी पूरी तरह से ऑप्शनल है। बस इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और बटर डालने के बाद बहुत ज़्यादा देर इसको नहीं पकाना है। जब आपको लगे कि Daal Makhani बिल्कुल तैयार होने वाली है तब इसमें बटर ऐड करना है। ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुई है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.